बात करें ना corporate में, बहुत सारे बच्चों का internal exam भी है। internal exam की वजह से ना उन बच्चों को काफ़ी प्रॉब्लम भी हो रही है, सर हमारा ये टॉपिक कैसे होगा, तो मैं एक बार वो भी डिस्कस कर लेता हूँ, बस पाँच मिनट लगेंगे। सर आपके जो चैप्टर है ना मैं यूनिट वाइज लिख देता हूँ। यूनिट वन, यूनिट वन के अंदर पहला चैप्टर है शेयर कैपिटल। सर दूसरा चैप्टर है हमारा employ stock option plan. Sir ये चैप्टर जो है ना मैं अपने अकॉर्डिंग डिजाइन कर रहा हूं, मैं du के सिलेबस के अंदर ये चैप्टर है लेकिन उसने इसी में मर्ज कर रखा है, लेकिन कॉन्सेप्ट अलग है इसलिए मैं तोड़ के दिखाऊंगा। तीसरा चैप्टर है सर हमारा bonus and right issue. Sir fourth chapter है हमारा redemption of preference share capital. Sir fifth chapter है हमारा रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर के बाद बायबैक। सिक्स चैप्टर है सर इशू ऑफ डिबेंचर। और सर सेवन चैप्टर है हमारा रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर। ये यूनिट वन हमारा खत्म होता है। इतना अगर हम कर लेते हैं ना तो that is unit one. Sir इसमें से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, डेफिनेटली पूछे जाते हैं। ये यूनिट हमारा पंद्रह नंबर का है, यानी जब ये सारे चैप्टर आप कर लेते हैं तो आप पंद्रह नंबर के कर सकते हैं। सर यूनिट वन पहले का अभी बात कर रहे हैं क्या करना है। यूनिट वन जो है इसके अंदर आपका फिफ्टीन मार्क्स का पूरा कवर होता है। फिफ्टीन मार्क्स की बात करूं ये पूरा, लेकिन चैप्टर बहुत ज्यादा है इसके अंदर। अब इसके अंदर ना हर एक चैप्टर आपस में कनेक्टेड है, जैसे इन दोनों को हर चैप्टर आपस में कनेक्टेड है सर। तो जो बच्चा भी सबसे पहले सबसे पहले अगर ये यूनिट उठा के करना चाहता है तो मैं उन बच्चों को बोलना चाहूंगा जो लेट ज्वाइनिंग भी है, अगर वो इस चैप्टर में आ गया, इसमें आ गया, इसमें आ गया, इसमें आ गया, इसमें आ गया, तो कंफ्यूजन होगी। जो स्टूडेंट ये वाला यूनिट स्टार्ट करता है उसको स्टार्टिंग से स्टार्ट करके एंडिंग पे जाना चाहिए।
और ये हमारे पूरे सब्जेक्ट का corporate account की जान है, एक तरीके से कह सकते हो, जिसका नाम है हमारा क्या, यूनिट वन है, पंद्रह नंबर का आएगा और ये सात चैप्टर है। लेकिन सात चैप्टर देख के आपको घबराना नहीं है। जो शेयर कैपिटल, कुछ बच्चों का ना ये भी मानना है corporate account को लेके के सर ट्वेल्थ वाला ये कर लेंगे हम, हो जाएगा। क्योंकि मैं देखता हूँ मेरे पास ना corporate account से ज़्यादा बच्चे जो है कॉस्ट अकाउंट के अंदर पढ़ रहे हैं वो, लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत है ये ट्वेल्थ वाला मान के छोड़ रहे हैं। और मेरे पास अभी भी, अभी आप कमेंट में देख सकते हैं, कमेंट भी बच्चे कर देंगे, इतने सारे बच्चे लाइव हैं, उसमें से काफ़ी सारे बच्चे सिक्स सेमेस्टर वाले होंगे जो कि उनका ईआर आ गया था फोर्थ सेमेस्टर में, वो कर रहे हैं। गलत बात, स्ट्रेटेजी गलत है, पढ़ने का तरीका गलत था, या एंड टाइम पे सोचा हो जाएगा, तो भैया corporate पढ़ना पड़ेगा आपको, सिंपल सी बात है। तो इस सारे यूनिट को सिंपल तरीके से लें। लेकिन अब मैं थोड़ा सा आपका और भी जो टेंशन है उसको मैं कम करता हूं। पहला चैप्टर जो टेकिंग टाइम कर ले, ये चैप्टर हार्डली मैं कराऊंगा दो दिन लगेंगे, bonus issue hardly one day लगेगा, और रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर मान लो तीन, तीन दिन लग जाएंगे अगर बोनस इशू कर लिया तो, ज्यादा से ज्यादा। बाय बैक आपका वन डे लगेगा, issue of debenture one day का चैप्टर है सर, और रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर चार दिन लगेंगे इसमें अगर जैसे मैं कराता हूं। तो इस यूनिट में से कुछ एक चैप्टर जितने बच्चे एनरोल हुए हैं, तो शेयर कैपिटल और बोनस इशू और रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर, तीन चैप्टर हम पहले ही ऑलरेडी डन कंप्लीट कर चुके हैं। तो आप सभी बच्चों को ये रिकॉर्डेड साइड बाय साइड देखना है, ऐसा नहीं कि इसे छोड़ देना है, साइड बाय साइड देखना और सीक्वेंसिंग फॉलो करना। इसके अंदर पहले ये करना, फिर ये करना, फिर रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर करना, इसी तरीके से मैंने कराया हुआ है। अब बच्चों का कंसर्न है सर आप पहले इसी यूनिट को खत्म कर लेते तो फिर क्या रहता। बहुत सारे नए स्टूडेंट हैं, आपके फ्रेंड्स ही हैं, तो उनको अगर मैं ये चैप्टर कराऊं तो उनको दिक्कत होगी। बाद में हम ये चैप्टर, इस चैप्टर, इस यूनिट को स्विच करने का भी एक रीजन है, बोर हो भी हो जाते हैं कई बार बच्चे ना, मैं भी फ्रस्ट्रेट हो जाऊंगा, इतने टाइम से यही चल रहे हैं। तो समथिंग न्यू, हमारे जो पढ़ने में ना एक चीज ये भी रहता है कि सर दिमाग के ऊपर अगर रहे ना कि सिर्फ सात ही चैप्टर है तो इजीली हो जाएगा। तो हम यूनिट अगर खत्म कर लें ना, पांच यूनिट में से मान लो तीन यूनिट खत्म कर पाते हैं हम इस महीने के अंदर, मार्च के महीने में तीन, तो अप्रैल में दो यूनिट तो आराम से हो जाएंगे, है ना। तो हम ऐसे बर्डन को खींचना चाहते हैं, अपने अकॉर्डिंगली मैं लेके चल रहा हूँ। बाकी जिन बच्चों का इंटरनल है, इंटरनल के अंदर तैयारी करें। इंटरनल के लिए प्रीवियस ईयर की रिकॉर्डेड डाली हुई है, जिन बच्चों के पास नहीं है प्रीवियस ईयर के रिकॉर्डेड एप्लीकेशन के फोल्डर में, डेफिनेटली वो जो कॉन्टैक्ट नंबर दे रखा है how to study, उसके अंदर भेजिए और आपको मिल जाएगा। सर इंटरनल में इसमें से जो important है एक बार थोड़ा सा वो बता दे तो मदद मिल जाएगी। तो इंटरनल में important की बात करूं तो मैं आई लगा रहा हूं, एक ये important है सर, ईसॉप में से भी आ सकता है, इंपॉर्टेंट है, और प्रेफरेंस शेयर इंपॉर्टेंट है, इसमें से भी आ सकता है, और रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर इंपॉर्टेंट है। तो इंटरनल में इनसे सवाल पूछे जा सकते हैं, क्योंकि उन्होंने बोला यूनिट वन यूनिट टू आएगा, तो उसके अकॉर्डिंगली आपको प्रिपेयर करना है सर। चलिए सर यूनिट टू की बात कर लेते हैं, क्या है। अब देखिए इतने छोटे छोटे यूनिट है ना, यूनिट टू सिर्फ है फाइनल अकाउंट, फाइनल अकाउंट जो कि आज हम करने वाले हैं, फाइनल अकाउंट आज हम ये स्टार्ट कर देंगे यूनिट टू। सर कितने नंबर का आएगा? हर एक यूनिट ना पंद्रह नंबर का है, तो आपका सवाल ही नहीं पूछना किसी से कि सर कितने का आएगा, आप खुद ही पता कर सकते हो इस बात का। यूनिट टू ये है sir. Unit three, sir unit three भी देखा जाए तो एक ही चैप्टर है, क्या? That is cash flow, cash flow statement, cash flow statement ये किसका है सर? ये यूनिट थ्री के अंदर है, ये भी हो सकता है सर बड़े आसानी से। यूनिट फोर, यूनिट फोर के अंदर देखा जाए तो दो चैप्टर है, एक है इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन, इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन और एक है हमारा एमलगमेशन, एमलगमेशन, ठीक है ना, अमालगमेशन। और ऑनर्स के अंदर एक और चैप्टर है, ये सिर्फ ऑनर्स वालों के लिए है। ऑनर्स के अंदर एक और पॉइंट है लिक्विडेशन, ये सिर्फ ऑनर्स के अंदर है, प्रोग्राम में लिक्विडेशन नहीं डाला है, ठीक है। तो ये हमारा यूनिट फोर हो गया। अब लास्ट बचता है एक सर यूनिट फाइव, यूनिट फाइव इसके अंदर एक ही चैप्टर होल्डिंग, होल्डिंग कंपनी। तो सर ये इस तरीके से पांच यूनिट है, हर एक यूनिट पचहत्तर सेवेंटी फाइव का पेपर आता है, हर एक यूनिट को बताने की जरूरत भी नहीं, आपको पता चल गया होगा कि पंद्रह नंबर का है। तो हमारा टारगेट क्या है, हम पहले ये वाली यूनिट खत्म करेंगे। जो ओल्ड बच्चे ये कर रहे थे ठीक है, रिमेनिंग चैप्टर को कैसे करना है मैं उसके लिए अलग स्ट्रेटेजी बताऊंगा। जितने भी नए बच्चे नए बैच के अंदर ज्वाइन हुए हैं या पुराने जुड़ भी रहे हैं, तो अब हमें स्ट्रेटेजी वाइज चलना पड़ेगा। पहले मैं थोड़ा स्लो चल रहा था, अब उसके अकॉर्डिंग स्ट्रेटेजी। पहले हम ये चैप्टर करेंगे और इसका मैक्स टू मैक्स ना आप प्लीज चार दिन का टारगेट रखना कि चार दिन में खत्म हो जाए चैप्टर ये। इसके बाद हम ये करेंगे कैश फ्लो स्टेटमेंट, ठीक है। तो दो यूनिट खत्म हो जाएंगे, मींस तीस नंबर तो पक्के। इसके बाद हम इसमें से भी हम स्पेसिफिक चैप्टर ये वाला उठाएंगे, इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन पहले। तो इस तरीके से चलेंगे। इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन जैसे ही हमारा कंप्लीट होगा, ओवर द स्विच हम इस पे हो जाएंगे, इसमें से छोटे छोटे रिडम्पशन डिबेंचर वगैरह कर लेंगे।
जैसे ही ये पार्ट खत्म होगा फिर करेंगे अमलगमेशन और फिर करेंगे होल्डिंग। लिक्विडेशन मैं अलग से रिकॉर्ड करके डाल दूंगा ऑनर्स वालों के लिए। तो ये पूरा का पूरा हमारा स्ट्रेटेजी रहने वाला है कि हम किस तरीके से सिलेबस को कंप्लीट करेंगे। अब सर इसमें से भी कुछ इंपॉर्टेंट बता दो जो हमारे इंटरनल में पूछा जा सकता है। सर चैप्टर अकेला है तो मैं क्या बताऊं इसमें इंपॉर्टेंट, बताओ आप। ये अकेला है तो इसमें क्या बताऊं इंपॉर्टेंट, बताओ आप। इसके अंदर से आपका ये वाला इजी है, ये वाला इजी है और ये वाला थोड़ा सा टफ है। इन दोनों में से मान लो आपका जो भी ऑप्शन आ जाए। और अगर इंटरनल जिसके टीचर ने बोला होल्डिंग आएगा तो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट मतलब आएगा सर होल्डिंग। तो होल्डिंग में कोई चॉइस नहीं है और एग्जाम में भी चॉइस बनता है ना, वो जब एग्जाम का पेपर मैं डिस्कस करूंगा तो उसके हिसाब से लेके चलूंगा मैं, ठीक है। चलिए सर, तो आज हम कौन सा चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं सर? बहुत सिंपल सा चैप्टर, वापस से समझा दो, दोबारा वीडियो आएगी वो आप देख लोगे, कोई दिक्कत नहीं है, मैं अभी अपलोड कर दूंगा। अभिषेक कश्यप, क्या डाउट है अभिषेक कश्यप? सर मेरा डाउट क्लियर कर दो। अभिषेक का क्या डाउट है? सर मैं रिकॉर्डेड क्लास देखता हूँ मोस्टली, ये बोनस राइट इशू के बाद वाली क्लास है ना? हाँ बिल्कुल बिल्कुल राकेश, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं सर, ये बोनस इशू राइट इशू बिल्कुल राकेश का बिल्कुल ठीक है। अभिषेक आपका क्या डाउट है? ऊपर चला गया मेरे को तो लगता है। क्वेश्चन पेपर में डाउट है? अरे क्वेश्चन पेपर में कैसे डाउट सॉल्व कर सकते हैं? अभी तो क्वेश्चन पेपर में किसी का भी सॉल्व नहीं करा रहा। आपको अगर क्वेश्चन पेपर में डाउट है ना तो रिकॉर्डेड वीडियो देखेंगे ना, लास्ट में उसमें सॉल्यूशन डाला हुआ है। सभी बच्चे चैट में लिख के भेज दें जिनका डाउट है। सर इश्यू ऑफ शेयर्स में, इश्यू ऑफ शेयर्स के तो सारे क्वेश्चन कर लिए थे अभिषेक, आप क्वेश्चन नंबर भेजिएगा WHATS APP पे, नंबर आपने बुक के अकॉर्डिंगली। सिलेबस अप्रैल एंड में खत्म होगा आपका, मई पंद्रह से आपका जो डेट शीट आया हुआ है, मई से तो आपका एग्जाम है, तो आपका अप्रैल एंड पे खत्म करूंगा सिलेबस। और हो सकता है पॉसिबिलिटी के मार्च में मैं आप लोगों की रेगुलर क्लासेस लगा दूं, वो थोड़ा सा टाइमिंग होगा, या फिर मैं अलग से रिकॉर्ड कर लूंगा, या आप लाइव में कंफर्टेबल होगे टाइम में बता दूंगा, जब मेरे पास जैसे भी स्लॉट मिलेगा उसके अकॉर्डिंग ले लेंगे, क्योंकि सिलेबस थोड़ा सा स्पीड में लेना है। अभिषेक निशा आप हैंड रेज कर रहे हैं, अभी हैंड रेज का मैं आंसर सबसे लास्ट में पूछ लीजिएगा, मैंने भेजा दिया, ठीक है मैं अभी चेक कर लूंगा। लास्ट में हैंड रेज का सभी बच्चों का सुनूंगा, पहले हम चैप्टर स्टार्ट कर लें क्योंकि ऑलरेडी फिफ्टीन मिनट्स हो चुके हैं, हमें टाइम ज़्यादा गंवाना नहीं चाहिए, तो हम पहले स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है, उसके बाद हम आगे।